हेलो एवरीवन आज इस वीडियो के अंदर हम सीखने वाले हैं और्बेटल सेलूलाइटिस के बारे में ठीक है तो सबसे पहले हम जानते हैं कि इस डिसीज के अंदर होता क्या है तो इट इस एक्यूड इंफेक्शन ओफ दे सॉफ्ट टीशू ऑफ था ओर्बिट हमारी जो ओ इस एक्यूड हो कि उसका इंफेक्शन है अग Lea । ओर्बाइ्टल सेप्टम के पीछे प्रेजंट होगी न सूफ्टीश kitchen अंदर जिदनी भी सॉफ्ट टीश्यू है और्बाइ्टल सेप्टम के पीछे की साइठ उस सब का इंफेक्शन है ठीक है मतलब कि हमारी आई की आं तो इटियोलोजी के अंदर हमें समझना है mode of the infection के बारे में कि भई ये infection आया कहां से तो infection के तरी mode हो सकते हैं तीन तरह से infection IQ tissue के अंदर पहुँच सकता है या तो exogenous infection मतलब कि बाहर से कोई infection आया और वो directly IQ tissue को लगा फिर है दूसरा है endogenous infection मतलब कि हमारी body के अंदर किसी और organ में किसी और जगर पे infection प्रेजन था ये वो बाद में जो है वो आई तक पहुचा दूसरा है कि आई बोल कि आज आसपास के जगर पे अगर किसी जगर पे infection है तो वो infection spread होके वहाँ पे लगा तो वो है extension of infection from neighboring structures from neighboring structures ठीक है मतलब कि आसपास के जगर पे अगर कहीं पे infection लगा है तो वो लग सकता है आई के अंदर तो आसपास के जगर पे infection लगता है ये बताया हमने को कौन-कौन से जगर पे infection लग सकता है जो infection यहाँ पे spread हो सकता है तो सबसे पहला उसके अंदर है paranazal sinus paranazal sinus फिर उसके बाद है teeth फिर उसके बाद है face में अगर किसे जगर पे लगा हुआ है तो lead में लगा हुआ है infection तो फिर हमारी जो intracranial cavity है उसके अंदर अगर infection है तो वो भी spread होगे होके वहाँ पे पहुँच सकता है एंड इसके अंदर से अभी एक और बाकी है कि orbital structures अगर और बीट के अंदर जो हमारी eye present होगी तो और बीट के अंदर अगर किसी जगह पे infection लगा हुआ है तो वो भी पहुँच सकता है तो यह जो orbital, intra orbital structures का infection होगा ना intra orbital structures का infection यह commonest mode है ठीक है फिर हमने यह बात की कि भी exogenous infection हो सकता है मतलब कि बाहर से infection लगा तो बाहर से infection आई के अंदर कैसा पहुचेगा तो कि penetrating injury Penetrating Ingery Penetrating Ingery तो अगर कोई foreign body eye पे लग गई है तो penetrating injury वो create कर सकती है अगर cornea या कोई और layer eye का damage हो गया तो वहां इसा infection अगर अंदर आ सकता है फिर उसके बाद है कि अगर operation किये हुए हो eviceration, enucleation फिर decryostectomy इसा infection किये हुए हो उसके बाद भी infection लग सकता है ठीक है यह हो गई exogenous infection की बाद फिर इसके बाद हमें देखना है endogenous infection के बारे में कि भई अगर breast के अंदर abscess हो गया हो तो वहां से infection spread हो सकता है फिर उसके बाद है कि thrombo phlebitis अगर हो गया हो लेक के अंदर तो वहां से infection हो लग सकता है सेप्टी सेम यह हो गया हो तो ठीक है मतलब कि बोडी के अंदर ही किसी और जगह पर infection प्रेजेंट है वह यहां पर पहुंचा है तो यह इतियोरोजी के अंदर हमने बात कर ली है mode of the infection के बारे में अब second number पर हमें देखना है कि causative organisms कौन-कौन से हो सकते है तो अब हम देखेंगे causative organisms के बारे में तो commonly involved जो causative organisms होगे उसके बारे में हम देखने वाले हैं तो उसमें सबसे पहला है streptococcus pneumoniae streptococcus pneumoniae फिर उसके बाद है staphylococcus aureus फिर उसके बाद है streptococcus pyogenes यह streptococcus aureus है एंड यह जो है streptococcus pyogenes है उसके बाद है hemophilus influenzae यह organisms है जो commonly इस condition के साथ involved होते है इसमें से कोई भी organism involved हो सकता है ठीक है तो यह etiology के अंदर हमने देख लिया है mode of the infection के बारे में and causative organisms के बारे में तो orbital cellulitis के clinical features देखने से पहले हम यह देखेंगे कि actual में यह दिखता कैसा है तो यह photo हमारी book के अंदर दी हुई है उसमें से हम देख रहे है यह जो है वो है three year old baby के अंदर female जो है उसके अंदर और बड़ा cellulitis ठीक है तो सबसे पहले हम देखते हैं कि symptoms में क्या-क्या देखने को मिलेगा तो उसकी जो आई होगी उसके आई के उपर swelling देखने को मिलेगा ठीक है उसके बाद severe pain होगा एंद यह जो pain है वो eyeball की movement के साथ साथ increase होता जाएगा यह main symptoms है दोनों फिर उसके बाद है कि associated features में हमें fever हो सकता है उसको यह infection है न तो उसके symptoms में fever हो सकता है नोजिया and vomiting हो सकते है कि उसका disease अगर अभी starting के face के अंदर होगा तो उसको diplopia भी हो सकता है and advanced disease उसका हो गया हो गया तो उसका vision loss भी हो सकता है vision loss ठीक है advanced disease के अंदर तो यह हो गए उसके symptoms इसके बाद हमें देखना है कि जब हम examination करेंगे तो हमें उसमें क्या-क्या देखने को मिलेगा तो अब हम देखते है कि science कौन-कौन से देखने को मिलेगी हमें तो सबसे पहले sign के अंदर है कि भाई उसकी जो lead हो कि उसका swelling हो गया हो गया swelling of the lead फिर उसके बाद है कि redness भी देखने को मिलेगी हमें बहुत ज्यादा redness देखने को मिलेगी अगर हम उसको touch करेगे ना तो वो touch करने में woody heart जैसा feel होगा हमें फिर उसकी जो कि उसके अंदर हमें कीमोसिस देखने को मिलेगा का इस देखने को मिलेगा को दो के अंदर फिर उसके बाद है कि बहुत सारा स्वेलिंग हो गया होगा आई के अंदर तो उसकी जो ओक्यूलर मूमेंट से वो ठीक से नहीं हो सकेगी मतलब है चीतनी नॉर्मल आई कि मूमेंट होती है वो सब नहीं हो सकेगी मतलब कि इसका जो ओक्यूलर मूमेंट है उसका लिमिटेशन हो गया होगा रिस्ट्रिक्शन हो गया होगा ठीक कि मतलब की रेस्ट्रिक्शन ओफ ओक्यूदर मॉमेंट्स फिर उसके बाद क्या है कि अगर हम उसका फंडरस एक्जामिनेशन करेंगे ना उसका हम कुन सा एक्जामिनेशन करेंगे तो कि अगर हम उसका फंडरस एक्जामिनेशन करेंगे तो हमें क्या देखने को मिलेगा तो कि उसकी जो राटाइनल वैसल्स होगी ना उसका कंजेशन हो गया होगा पेपिलाइडिस और पेपिलोएडिमा भी प्रेजेंट होगा अगर तो उसके साइन्स भी देखने को मिलेगे तो कि जो स्पेसिफिकल एक रटाइनल वेंस होगी उसका कजशन देखने को मिलेगा फिर उसके बात क्या देखने को मिलेगा तो की पेपल्लाइटिस और पेपलडीम अगर प्रेजेंट हो गए तो वो भी देखने को मिलेगे उसके science भी देखने को मिलेगे तो ये देख लिया है हमने science के बारे में तो अभी तक हमने clinical features के अंदर science and symptoms के बारे में देख लिया है अब इसके बाद हमें देखना है कि complications कौन-कौन सी हो सकती है ठीक है अगर किसी के eye में ये condition हुई है तो उसकी वज़े से complications कौन-कौन सी होगी तो उसके अंदर सबसे पहले जो ये complications है न वो mainly five heading के अंदर पढ़नी है हमें तो सबसे पहले है ocular complications फिर उसके बाद second number पे है orbital complications फिर उसके बाद third number पे है temporal और parodid abscess मतलब की abscess बनेगे फिर इसके बाद fourth number पे है intracranial complications फिर इसके बाद last है general septicemia तो इसको देखते हैं हम कि भई सबसे पहले ocular complications के अंदर क्या क्या हो सकता है तो कि इसकी वज़े से vision loss हो सकता है फिर वीज़े लोस के बाद second number पे है optic neuritis optic neuritis हो सकता है optic neuritis इसके बाद third number पे है central retinal artery occlusion तो ocular complications के अंदर vision loss हो सकता है optic neuritis हो सकता है and central retinal artery occlusion भी हो सकता है इसके बाद जो orbital complications है उसके अंदर क्या क्या हो सकता है तो कि इसके अंदर दूर चीज़े देखनी हैं हमें कि इसके अंदर क्या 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 हो सकता है तो कि इसके अंदर दूर के अंदर sub periosteal abscess भी हो सकता है and orbital abscess भी हो सकता है मतलब कि abscess होगा यह जो abscess है वो कौन से होगे तो कि sub periosteal and orbital abscess भी बन सकता है and orbital abscess भी बन सकता है उसके बाद है कि temporal और parodid abscess भी बन सकता है and यह क्यों होगा तो कि जो orbit के अंदर जो infection होगा वो अगर parodid truck spread हो गया तो उसके वजह से होगा temporal और parodid abscess मतलब कि अगर जिस भी जगर पर यह जो infection है वो spread हो रहा है वहाँ पर abscess कर रहा है फिर इसके बाद है intracranial complications इसके अंदर क्या क्या हो सकता है कि अगर यह infection brain के अंदर पहुँच गया तो वहाँ पर जाके kevernal sinus thrombosis करा सकता है meningitis करा सकता है and brain abscess भी करा सकता है and इसके बाद क्या है कि कुछ-कुछ case के अंदर जहन्रा सेप्टी से में अभी हो सकता है फिर यहां पर हमने जो sub periosteal abscess की बाद की है ना उसके अंदर क्या होता है तो कि परस का collection हो जाता है प्यूर्ण मट्रियल का collection हो जाता है कहां पर तो कि इसके बारे में सब periosteal abscess के बारे में देख रहे हम यहां पर तो इसके अंदर क्या होगा तो कि orbit की जो bony wall होगी orbital bony wall and periosteum इन दोनों के बीच की जो जगर होगी वहां पर पस का जो है accumulation हो जाएगा पस बर जाएगा वहां पर and generally वो meteor orbital war पर रोकेटेड होगा and हम कब suspect करेंगे कि यह हुआ है complications के दौर पर तो कि जब clinical features के साथ साथ हमें eccentric proptosis भी देखने को मिल लेगा तब and जब हम CT scan करवाएगे तो उसमें भी हमें पता चल जाएगा ठीक है फिर इसके बाद यहां पर हमने देखा है कि orbital obses भी हो सकता है इसके अंदर क्या होगा तो कि जो पस है उसका collection कहां पर होगा तो कि orbital orbit के अंदर जो soft tissue है उसके अंदर ही पस का collection हो जाएगा इसके अंदर हमने जो clinical sign देखे है उसके साथ-साथ severe proptosis भी देखने को मिलेगा marked chemosis हो जाएगा कंचक टैवा के अंदर and हम CT scan करा के इसको confirm कर सकते हैं तो इस वीडियो के अंदर हमने देखा है कि orbital cellulitis के definition क्या है इसकी etiology अंदर हमने mode of infection देखा and causative organisms कौन-कौन से हो सकते है वो देखा इसके बाद हमने clinical features के अंदर symptoms and signs देखे इसके बाद हमने जो 5 complications है ocular complications, orbital complications के अंदर subperiosteal abscess and orbital abscess फिल जो हमारा perotid abscess है वो intracranial complications and general septicemia इसके बारे में देखा अब नेक्स्ट वीडियो में part 2 के अंदर हम देखे कि इसके अंदर में specifically investigations कौन-कौन से करा नहीं है and this disease को हमेटरीट कैसे करना है ठीक है, thank you